जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग एसएससी सीजीएल और एसएससी जीडी के एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए एसएससी के एग्ज़ाम में बार-बार पूछे जाने वाले साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक वैज्ञानिक उपकरण से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जा सकते हैं। साथ ही साथ आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग क्लास में सारे सवालों के आंसर अवश्य किया करें। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। दूर की वस्तुओं को देखने के लिए दिए गए उपकरणों में से किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? Option A periscope, option B microscope, option C telescope, option D radar. तो आपको बताना है कि दूर की वस्तुओं को देखने के लिए हम लोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं। Option A periscope, option B microscope, option C telescope, option D radar. तो सही आंसर क्या होगा? टेलीस्कोप। याद रखेंगे दूर की वस्तुओं को देखने के लिए टेलीस्कोप का उपयोग किया जाता है। दूर की वस्तुओं को देखने के लिए टेलीस्कोप का उपयोग किया जाता है, याद रखेंगे। दिए गए उपकरणों में से कौन सा उपकरण विद्युत संभावित अंतर को मापता है, यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस को मापता है? तो आपको बताना है किस यंत्र की मदद से हम लोग विद्युत संभावित अंतर यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस को मापते हैं। Option A voltmeter, option B audiometer, option C ammeter, option D photometer. तो आपका सही आंसर क्या होगा? वोल्टमीटर। याद रखेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस को मापता है वोल्टमीटर। वोल्टमीटर जो है विद्युत संभावित अंतर को मापता है। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दिए गए उपकरणों में से कौन सा यंत्र हवाई जहाज और मोटर बोट की गति को मापता है? तो आपको बताना है कि हवाई जहाज और मोटर बोट की गति को निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण मापता है। Option A compass, option B odometer, option C radiometer, option D tachometer. तो आपको बताना है हवाई जहाज और मोटर बोट की गति को कौन मापता है।
तो आपका सही आंसर क्या होगा ये आप बताएंगे कि हवाई जहाज और मोटर बोट की गति को कौन मापता है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा टैकोमीटर। क्या होगा आंसर? टैकोमीटर। तो याद रखेंगे कि टैकोमीटर हवाई जहाज और मोटर मोटर बोट की गति को मापने वाला उपकरण है टैकोमीटर, ऑप्शन नंबर डी। किसी विशेष प्रकार के विकिरण के ऊर्जा वितरण को मापने के लिए हम लोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो फटाफट बताएं, किसी विशेष प्रकार के विकिरण के ऊर्जा को मापने के लिए, ठीक है, विशेष प्रकार के ऊर्जा के विशेष प्रकार के विकिरण के ऊर्जा वितरण को मापने के लिए option A salinometer, option B spectrometer, option C saccharimeter, option D odometer. तो सही आंसर क्या होगा? स्पेक्ट्रोमीटर। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखेंगे किसी विशेष प्रकार के विकिरण के ऊर्जा वितरण को मापने के लिए हम लोग स्पेक्ट्रोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। स्पेक्ट्रोमीटर क्या हो गया? तो विकिरण के ऊर्जा वितरण को मापने के लिए हम लोग स्पेक्ट्रोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। टाइप किए गए संदेशों को प्राप्त करने और भेजने के लिए कौन सा उपकरण उपयोग में लाया जाता है? तो आंसर करेंगे टाइप किए गए संदेशों को प्राप्त करने और भेजने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option A teleprinter, option B x ray machine, option C seismograph, option D thermostat. तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं कि टाइप किए गए संदेशों को प्राप्त करने और भेजने के लिए हम लोग टेलीप्रिंटर का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो टाइप किए गए संदेशों को प्राप्त करने और भेजने के लिए टेलीप्रिंटर का उपयोग किया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तेजी से गतिमान वस्तुओं को देखने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे तेजी से गतिमान वस्तुओं को देखने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option A spherometer, option B phonograph, option C sextant, option D stroboscope. तो आपको बताना है तेजी से गतिमान वस्तुओं को देखने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो आप जानते होंगे स्ट्रोबोस्कोप। याद रखेंगे तेजी से गतिमान वस्तुओं को देखने के लिए स्ट्रोबोस्कोप का उपयोग किया जाता है। तेजी से गतिमान वस्तुओं को देखने के लिए स्ट्रोबोस्कोप का उपयोग किया जाता है। आंसर ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल हम लोग एक जरा रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। जैसे आपसे पूछ सकता है एल्टीमीटर का उपयोग कहाँ होता है, तो आपको बताना है एल्टीमीटर का उपयोग कहाँ होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, एल्टीमीटर आप जानते ही हैं, एल्टीमीटर का उपयोग कहाँ होता है। तो उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने हेतु हम लोग एल्टीमीटर का उपयोग करते हैं, ठीक है। उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने हेतु, उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने हेतु, तो याद रखेंगे उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने हेतु एल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने हेतु एल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है। अगला पूछ सकता है आमीटर का उपयोग कहाँ करते हैं, तो विद्युत धारा की तीव्रता मापने में आमीटर का उपयोग किया जाता है ना। तो याद रखना है विद्युत धारा की तीव्रता को मापता है, विद्युत धारा को मापता है आमीटर, ठीक है। विद्युत धारा की तीव्रता को मापता है आमीटर। तो विद्युत धारा को मापने का काम करता है आमीटर, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है ऑडियोमीटर। तो आप जानते हैं कि ध्वनि की तीव्रता को मापता है ऑडियोमीटर, ध्वनि की तीव्रता को मापता है ऑडियोमीटर। अगला पूछ सकता है एरोमीटर। एरोमीटर किसे मापता है? एरोमीटर किसे मापता है? तो ये इंपॉर्टेंट है, एरोमीटर किसे मापता है? तो याद रखेंगे वायु एवं गैस के भार तथा घनत्व को मापता है। वायु एवं गैस के भार, वायु एवं गैस के भार तथा घनत्व को मापता है, ठीक है। तो वायु एवं गैस के भार तथा घनत्व को मापता है एरोमीटर। तो इसको भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है कि एरोमीटर किसे मापता है। तो याद रखिएगा वायु एवं गैस के भार तथा घनत्व को मापता है एरोमीटर, इंपॉर्टेंट है। अगला पूछ सकता है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर किसे मापता है? एनीमोमीटर किसे मापता है? तो फटाफट आंसर करेंगे कि एनीमोमीटर किसे मापता है, एनीमोमीटर किसे मापता है। तो याद रखेंगे वायु की गति और शक्ति मापने का यंत्र है एनीमोमीटर, ठीक है। वायु की गति और शक्ति इंपॉर्टेंट सवाल है, वायु की गति और शक्ति मापने का यंत्र, वायु की गति और शक्ति, ठीक है, वायु की गति और शक्ति मापने का यंत्र है एनीमोमीटर। समझ में आया? तो वायु की गति और शक्ति मापने का यंत्र है एनीमोमीटर। तो इस सवाल को भी याद रखिएगा कि वायु की गति और शक्ति मापने का यंत्र है एनीमोमीटर, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला सवाल पूछ सकता है बैरोमीटर। तो आप सभी जानते हैं बैरोमीटर क्या करता है, वायुमंडलीय दाब को मापता है। तो अगर पूछे बैरोमीटर किसे मापता है तो याद रखना है बैरोमीटर, बैरोमीटर जो है वायुमंडलीय दाब को मापता है, वायुमंडलीय दाब को मापता है, ठीक है। बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब को मापता है, याद रखना है, वायुमंडलीय दाब को मापता है बैरोमीटर। अगला पूछ सकता है बोलोमीटर। बोलोमीटर किसे मापता है? आपको बताना है बोलोमीटर किसे मापता है, बोलोमीटर किसे मापता है, इंपॉर्टेंट सवाल है। बोलोमीटर किसे मापता है? तो उष्मीय विकिरण को मापता है, याद रखेंगे। बोलोमीटर किसे मापता है? उष्मीय विकिरण को मापता है बोलोमीटर, ठीक है, उष्मीय विकिरण को मापता है बोलोमीटर। तो याद रखना है बोलोमीटर किसे मापता है, तो उष्मीय विकिरण को मापता है बोलोमीटर, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दिए गए उपकरणों में से किसका उपयोग हृदय और फेफड़ों की ध्वनियों को सुनने और उसका विश्लेषण करने के लिए किया जाता है? तो आपको बताना है कि हृदय और फेफड़ों की ध्वनियों को सुनने और उनका विश्लेषण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। Option A telescope, option B microscope, option C stethoscope, option D phonograph. तो आप सभी को पता होगा कि हृदय और फेफड़ों की ध्वनियों को सुनने और उनका विश्लेषण करने के लिए स्टेथोस्कोप का उपयोग किया जाता है। तो याद रखेंगे हृदय और फेफड़ों की ध्वनियों को सुनने और उनका विश्लेषण करने के लिए स्टेथोस्कोप का उपयोग किया जाता है। तो आंसर हो जाएगा स्टेथोस्कोप। हृदय और फेफड़ों की ध्वनियों को सुनने और उनका विश्लेषण करने हेतु स्टेथोस्कोप याद रखेंगे।
आयामी चित्रों को देखने के लिए दिए गए उपकरणों में से किसका उपयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे आयामी चित्रों को देखने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो टू डायमेंशनल पिक्चर्स को देखने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? Option A ammeter, option B stereoscope, option C stethoscope, option D voltmeter. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है। तो याद रखना है कि टू डायमेंशनल पिक्चर्स को देखने के लिए, आयामी चित्रों को देखने के लिए हम लोग स्टेरी स्टेरियोस्कोप का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो टू डायमेंशनल पिक्चर्स को देखने के लिए स्टीरियोस्कोप का उपयोग किया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र ब्लड प्रेशर को मापता है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, कौन सा यंत्र रक्तचाप को मापता है? Option A sphygmomanometer, option B viscometer, option C thermometer, option D theodolite. तो आप जानते हैं कि ब्लड प्रेशर को मापता है स्फाइग्मोमैनोमीटर, याद रखेंगे ब्लड प्रेशर को मापता है स्फाइग्मोमैनोमीटर, ऑप्शन नंबर ए याद रखेगा। ठीक है, कुछ और सवाल यहाँ से हम लोग रिवीजन करते हैं जो इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है एग्जाम में। जैसे आपसे पूछ सकता है कैलोरीमीटर किसे मापता है, कैलोरीमीटर किसे मापता है, फटाफट बताएंगे कैलोरीमीटर किसे मापता है। ठीक है, कैलोरीमीटर किसे मापता है? तो उष्मा की मात्रा को मापता है, याद रखेंगे उष्मा की मात्रा को मापता है कैलोरीमीटर। तो कैलोरीमीटर किसे मापता है? तो याद रखना है उष्मा की मात्रा को मापता है, उष्मा की मात्रा को मापता है कैलोरीमीटर। ठीक है, तो कैलोरीमीटर किसे मापता है? उष्मा की मात्रा को मापता है कैलोरीमीटर, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है वर्नियर कैलिपर्स। ठीक है, वर्नियर कैलिपर्स किसे मापता है? तो आपको बताना वर्नियर कैलिपर्स किसे मापता है, वर्नियर कैलिपर्स किसे मापता है, इंपॉर्टेंट सवाल है, वर्नियर कैलिपर्स किसे मापता है? तो याद रखना है बेलनाकार वस्तुओं का व्यास और गहराई को मापता है। ठीक है, बेलनाकार बेलनाकार वस्तुओं का व्यास एवं गहराई, ठीक है, बेलनाकार वस्तुओं का व्यास और गहराई मापता है, बेलनाकार वस्तुओं का व्यास और गहराई को मापता है वर्नियर कैलिपर्स। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, बेलनाकार वस्तुओं का व्यास और गहराई को मापता है वर्नियर कैलिपर्स, याद रखिएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल। अगला पूछ सकता है आपसे क्रायो क्रायोमीटर क्या करता है? तो याद रखना है निम्न तापमान को मापता है क्रायोमीटर। क्रायोमीटर क्या करता है? निम्न तापमान को मापता है। अगर पूछेगा डेंसिटी मीटर क्या करता है, तो आप जानते हैं डेंसिटी मीटर जो है घनत्व को मापता है। ठीक है, और अगर पूछे फैदोमीटर किसे मापता है, तो फैदोमीटर आप जानते हैं कि समुद्र की गहराई को मापता है फैदोमीटर। ठीक है, समुद्र की गहराई को मापता है फैदोमीटर, समुद्र की गहराई, समुद्र की गहराई को मापता है फैदोमीटर, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। दिए गए उपकरणों में से कौन सा कौन सा समाधान की लवणता को मापता है? ठीक है, तो आपको बताना इनमें से कौन लवणता को मापता है। ठीक है, option number A volt meter, option B speedometer, option C salinometer, option D ammeter. तो सिंपल सा सवाल है, आपसे पूछा गया है कि सॉल्यूशन का सैलिनिटी को मापने वाला उपकरण कौन सा है? ठीक है, यानी विलयन का सैलिनिटी को मापता है, विलयन की लवणता को मापने वाला उपकरण कौन सा है? तो सैलिनोमीटर। तो याद रखेंगे सैलिनोमीटर क्या करता है? तो सैलिनोमीटर विलयन के विलयन में नमक की मात्रा को मापता है salinometer. Answer option number C. भूकंप की तीव्रता को मापता है, तो आप जानते हैं भूकंप की तीव्रता को किसके द्वारा मापा जाता है? आंसर करेंगे option A thermostat, option B Richter scale, option C rain gauge, option D seismograph. तो आपको बताना है भूकंप की तीव्रता को मापता है, तो आप जानते हैं भूकंप की तीव्रता को मापता है सिस्मोग्राफ। याद रखेंगे भूकंप की तीव्रता को मापता है सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ जो है भूकंप की तीव्रता को मापता है, याद रखेंगे। ठीक है, दिए गए उपकरणों में से कौन अपवर्तनांक को मापता है? Option A photometer, option B refractometer, option C salinometer, option D potentiometer. तो आपको बताना अपवर्तनांक को मापने वाला उपकरण क्या है। ठीक है, तो देखिए यहां से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को कौन मापता है? तो रिफ्रैक्टोमीटर मापता है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी याद रखना है। तो अगर पूछे अपवर्तनांक को मापने वाला उपकरण का नाम क्या है, तो अपवर्तनांक को मापता है रिफ्रैक्टोमीटर। ठीक है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मापने वाला उपकरण है रिफ्रैक्टोमीटर, ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल बताते हैं, ध्यान दीजिएगा जो एग्जाम में पूछता है। जैसे कुछ यंत्र है वो कुछ सिद्धांत पे काम करता है, तो वहां से आपका सवाल पूछ सकता है, जैसे कि विद्युत जनरेटर किस सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है, भाप का इंजन किस सिद्धांत पे काम करता है। तो जो भी इंपॉर्टेंट लिखाएंगे उसको आप ध्यान दीजिएगा और नोट कीजिएगा। ठीक है, जैसे आपसे पूछेगा भाप का इंजन किस सिद्धांत पे काम करता है, भाप का इंजन किस सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है, भाप का इंजन किस सिद्धांत पे काम करता है आप बताएं पहले। तो भाप का इंजन याद रखना उष्मागतिकी के सिद्धांत पे काम करता है। भाप का इंजन उष्मागतिकी, ठीक है, उष्मागतिकी का सिद्धांत पे काम करता है। तो भाप का इंजन उष्मागतिकी के सिद्धांत पे काम करता है। अगर पूछे विद्युत जनरेटर किस सिद्धांत पे काम करता है, विद्युत जनरेटर, ठीक है, विद्युत जनरेटर किस सिद्धांत पे काम करता है, तो आपको बताना है विद्युत जनरेटर किस सिद्धांत पे काम करता है। तो याद रखेंगे विद्युत जनरेटर विद्युत चुंबकीय प्रेरण पे काम करता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ठीक है, विद्युत जनरेटर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करता है। तो विद्युत जनरेटर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे काम करता है। और आपको पता होगा विद्युत जनरेटर किसके द्वारा बनाया गया, माइकल फैराडे के द्वारा बनाया गया। विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम किसने दिया, माइकल फैराडे ने दिया है, याद रखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला इंपॉर्टेंट क्या बनता है आपको याद रखना है कि रेडियो, रेडियो और दूरदर्शन, ठीक है, रेडियो और दूरदर्शन किस सिद्धांत पे काम करता है, रेडियो और दूरदर्शन यानी टेलीविजन किस सिद्धांत पे काम करता है। तो रेडियो और टेलीविजन किस सिद्धांत पे काम करता है, तो विद्युत चुंबकीय विद्युत चुंबकीय तरंग संचरण पे काम करता है। विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण, याद रखेंगे विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है। विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण सिद्धांत पे काम करता है रेडियो और दूरदर्शन, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है रॉकेट पर, रॉकेट प्रक्षेपण। तो आप जानते हैं कि रॉकेट का जो रॉकेट प्रक्षेपण जो है न्यूटन के गति के तीसरे नियम को फॉलो करता है, तो इसको भी आप जानते ही होंगे। अगला पूछ सकता है नाभिकीय रिएक्टर। नाभिकीय रिएक्टर किस सिद्धांत पे काम करता है? नाभिकीय रिएक्टर, नाभिकीय रिएक्टर किस सिद्धांत पे काम करता है? नाभिकीय रिएक्टर। तो आप जानते हैं नाभिकीय रिएक्टर जो है नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पे काम करता है, लेकिन किस प्रकार का नाभिकीय विखंडन, नियंत्रित क्यों अनियंत्रित, ये आपको बताना है, ठीक है। नाभिकीय रिएक्टर नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है, और ये नियंत्रित नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पे काम करता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखिएगा नियंत्रित नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है। समझ में आया? तो इस सवाल को जरूर नोट करेंगे। पूछेगा नाभिकीय रिएक्टर किस सिद्धांत पे काम करता है? नाभिकीय रिएक्टर का आविष्कार एनरिको फर्मी ने किया था, है ना। और नाभिकीय रिएक्टर नियंत्रित नाभ, याद रखना है, नाभिकीय रिएक्टर नियंत्रित नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पे काम करता है। नाभिकीय रिएक्टर का आविष्कार एनरिको फर्मी के द्वारा किया गया था। नाभिकीय रिएक्टर नियंत्रित नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पे काम करता है। अगला पूछ सकता है फोटोसेल किस सिद्धांत पे काम करता है? तो प्रकाश वैद्युत प्रभाव पे काम करता है। और अगर पूछे प्रकाश वैद्युत प्रभाव की खोज किसने की थी, तो आप लोग जानते होंगे एल्बर्ट आइंस्टीन ने प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज की थी। और एल्बर्ट आइंस्टीन को प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार भी मिला है 1921 में। तो कुछ कुछ भी सवाल पूछ सकता है, जैसे प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज किसने की, तो एल्बर्ट आइंस्टीन ने प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज की थी, ठीक है। और प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए एल्बर्ट आइंस्टीन को उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में नोबेल पुरस्कार मिला था, याद रखेंगे। तो फोटोसेल के सिद्धांत पर काम करता है, प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत पे काम करता है, याद रखिएगा। अगला पूछ सकता है सोनार। सोनार किस सिद्धांत पे काम करता है? सोनार किस सिद्धांत पे काम करता है? तो याद रखेंगे सोनार जो है पराश्रय तरंग, पराश्रय तरंगों के, पराश्रय तरंगों के परावर्तन, ठीक है, पराश्रय तरंगों के परावर्तन सिद्धांत पे काम करता है। पराश्रय तरंगों के परावर्तन सिद्धांत पर काम करता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको भी आप याद रखिएगा। पूछेगा सोनार किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो सोनार पराश्रय तरंगों के परावर्तन सिद्धांत पे काम करता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दें। दिए गए उपकरणों में से कौन सा घोल में चीनी की मात्रा को मापता है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सा उपकरण है जो घोल में चीनी की मात्रा को मापता है। Option A saccharimeter, option B tocometer, option C theodolite, option D stroboscope. तो आपको बताना है घोल में चीनी की मात्रा को मापने वाला उपकरण कौन सा है। तो घोल में चीनी की मात्रा को मापने वाला उपकरण है सैकेरीमीटर, ऑप्शन नंबर ए। घोल में चीनी की मात्रा को मापने वाला उपकरण है सैकेरीमीटर, ऑप्शन ए।
दिए गए उपकरणों में से कौन विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापता है? तो आपको बताना है विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापने वाला उपकरण कौन सा है। Option A voltmeter, option B ammeter, option C radiometer, option D teleprinter. तो विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापता है कौन? तो याद रखना है रेडियोमीटर। इंपॉर्टेंट सवाल है। तो रेडियोमीटर विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापता है, तो याद रखेंगे विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापता है रेडियोमीटर। ठीक है, तो विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मापता है रेडियोमीटर, आंसर सी याद रखेंगे। दिए गए उपकरण में से कौन बहुत उच्च तापमान को मापता है? ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। वेरी हाई टेम्परेचर को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option A refractometer, option B microphone, option C radiometer, option D pyrometer. तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं कि बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए पायरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी। जैसे सूर्य के तापमान को मापने के लिए हम लोग पायरोमीटर का इस्तेमाल कर सकते हैं ना, तो बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए पायरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। कौन सा उपकरण वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है? इंपॉर्टेंट सवाल है, वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है। Option A odometer, option B speedometer, option C pyrometer, option D scarimeter. ठीक है, तो आप आंसर करेंगे वाहन द्वारा तय की गई दूरी को कम कौन मापेगा? दूरी वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है ओडोमीटर। याद रखेंगे वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है ओडोमीटर, ऑप्शन नंबर ए। दिए गए उपकरणों में से किसका उपयोग ध्वनि उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो आपको बताना है ध्वनि उत्पन्न करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। Option A stroboscope, option B radiometer, option C photometer, option D phonograph. तो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है आपको बताना है। तो याद रखना है कि ध्वनि ध्वनि उत्पन्न करने के लिए हम लोग फोनोग्राफ का उपयोग करते हैं। ध्वनि उत्पन्न करने के लिए हम लोग फोनोग्राफ का उपयोग करते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए फोनोग्राफ का उपयोग किया जाता है, आंसर ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे। सेल के इलेक्ट्रोमोटिव बल की तुलना करने के लिए दिए गए उपकरणों में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? आपको बताना है सेल के इलेक्ट्रोमोटिव बल की तुलना करने के लिए हम लोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं। Option A ammeter, option B potentiometer, option C voltmeter, option D conductor. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको आंसर करना है कि सेल के इलेक्ट्रोमोटिव बल की तुलना करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो सही आंसर क्या होगा? सेल के इलेक्ट्रोमोटिव बल की तुलना करने के लिए हम लोग पोटेंशियो पोटेंशियोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखेंगे सेल के इलेक्ट्रोमोटिव बल की तुलना करने के लिए पोटेंशियोमीटर का उपयोग किया जाता है।
समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बियों में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बियों में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए कंपास, दिशा सूचक यंत्र, option B microphone, option C periscope, option D radar. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आप सभी जानते हैं पेरिस्कोप। तो याद रखेंगे समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में पेरिस्कोप का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ से कुछ और इंपॉर्टेंट सवाल रिवीजन करते हैं हम लोग जो आपके एग्जाम में पूछ सकता है। जैसे आपसे पूछ सकता है गायरोस्कोप का काम क्या होता है। गायरोस्कोप आपको बताना है गायरोस्कोप का काम क्या होता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, गायरोस्कोप का काम क्या होता है? तो आप जानते हैं घूर्णन गति करते हुए यानी घूमते हुए, ठीक है, घूर्णन गति करती हुई करती हुई वस्तु का कोणीय संवेग को मापता है। घूर्णन गति करती हुई वस्तु के कोणीय संवेग को मापता है, वस्तु के कोणीय संवेग को मापता है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, ये भी सवाल आप इसको याद रखिएगा। तो आपसे पूछेगा गायरोस्कोप का काम क्या है, ठीक है, तो घूर्णन गति करती हुई वस्तु के कोणीय संवेग को मापता है गायरोस्कोप, इसको आप याद रखेंगे। घूर्णन गति करती हुई वस्तु के कोणीय संवेग को मापता है गायरोस्कोप, याद रखेंगे। ठीक है, अगला पूछ सकता है, अगला आपसे पूछ सकता है कि हाइड्रोमीटर किसे मापता है? ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है हाइड्रोमीटर। ठीक है, एक होता हाइड्रोमीटर, एक होता हाइग्रोमीटर। तो पहले आप बताएंगे हाइड्रोमीटर किसे मापता है, हाइड्रोमीटर किसे मापता है? तो हाइड्रोमीटर याद रखना है, पूछेगा तो हाइड्रोमीटर जो है याद रखना है वस्तुओं के सापेक्षिक घनत्व को मापता है। ठीक है, हाइड्रोमीटर क्या करता है? वस्तुओं के सापेक्षिक घनत्व को मापता है, वस्तुओं के सापेक्षिक घनत्व, वस्तुओं के सापेक्षिक घनत्व को मापता है। ठीक है, वस्तुओं के सापेक्षिक घनत्व को मापता है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, हाइड्रोमीटर किसे मापता है? तो याद रखना है वस्तुओं के सापेक्षिक घनत्व को मापता है हाइड्रोमीटर। अगला पूछ सकता है हाइग्रोमीटर किसे मापता है? तो आप बताएंगे हाइग्रोमीटर किसे मापता है, हाइग्रोमीटर किसे मापता है? तो वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है। आप जानते होंगे हाइग्रोमीटर किसे मापता है, तो याद रखेंगे वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है। ठीक है, वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है हाइग्रोमीटर। तो हाइग्रोमीटर किसे मापता है? तो वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है। याद रखेंगे हाइग्रोमीटर किसे मापता है? तो वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है हाइग्रोमीटर। याद रखेंगे वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है हाइग्रोमीटर। ठीक है, अगला पूछेगा लैक्टोमीटर किसे मापता है? आप जानते हैं दूध की शुद्धता को मापता है लैक्टोमीटर। ठीक है, अगला पूछ सकता है क्रोनोमीटर किसे मापता है, क्रोनोमीटर किसे मापता है? तो आप बताएं क्रोनोमीटर किसे मापता है। ठीक है, तो याद रखना है कि पानी के जहाज़ों में सही समय ज्ञात करने के लिए हम लोग क्रोनोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, पानी के जहाज़ों में पानी के जहाज़ों में समय ज्ञात करने के लिए, ठीक है, पानी के जहाज़ों में समय ज्ञात करने के लिए हम लोग क्रोनोमीटर का इस्तेमाल करते हैं, याद रखेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है कि क्रोनोमीटर का उपयोग कहाँ होता है, तो पानी के जहाज़ों में सही समय ज्ञात करने के लिए क्रोनोमीटर का उपयोग किया जाता है। पूछेगा कैस्कोग्राफ का उपयोग कहाँ करते हैं, तो आप जानती हैं कि पौधों की वृद्धि को दर्शाने वाला यंत्र है कैस्कोग्राफ, और कैस्कोग्राफ का निर्माण किसने किया था, जगदीश चंद्र बसु ने, याद रखेंगे, ठीक है। अगला एक इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको ये बताना है, इंपॉर्टेंट सवाल है ये, डायले डायलेटोमीटर क्या करता है, डायलेटोमीटर क्या मापता है, डायलेटोमीटर क्या मापता है, आपको बताना है डायलेटोमीटर क्या मापता है। तो याद रखिएगा इस सवाल को, किसी वस्तु में उत्पन्न आयतन के परिवर्तन को मापता है, ठीक है, किसी वस्तु में किसी वस्तु में उत्पन्न आयतन के परिवर्तन को मापता है, आयतन के परिवर्तन को मापता है। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, तो इसको आप जरूर याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछता है डायलेटोमीटर क्या मापता है, तो याद रखिएगा किसी वस्तु में उत्पन्न आयतन के परिवर्तन को मापता है डायलेटोमीटर, ठीक है, किसी वस्तु में उत्पन्न आयतन के परिवर्तन को मापता है डायलेटोमीटर, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दिए गए उपकरणों में से कौन सा उपकरण नाविकों द्वारा दिशा निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण है? इंपॉर्टेंट सवाल है, नाविकों द्वारा दिशा निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण कौन सा है? ऑप्शन ए कॉम्पास दिशा सूचक यंत्र, option B radar, option C photometer, option D voltmeter. तो सिंपल सा सवाल है, तो आप जानते हैं नाविकों द्वारा दिशा निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण है कॉम्पास या दिशा सूचक यंत्र, ठीक है। तो नाविकों द्वारा दिशा निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण है कॉम्पास, ऑप्शन ए। एसी को डीसी करंट में बदलने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे the instrument use to convert AC to DC current, यानी अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में बदलने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में बदलने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आप लोग जानते हैं रेक्टिफायर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में बदलने के लिए रेक्टिफायर का उपयोग किया जाता है, याद रखेंगे। दाब मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो आपको बताना है which instrument is use to measure pressure. दाब मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option A ammeter, option B manometer, option C lactometer, option D saccharimeter. तो सिंपल सा सवाल है, दाब मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? तो दाब मापने के लिए हम लोग मोनो मैनोमीटर का उपयोग करते हैं, याद रखेंगे। दाब मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? तो मैनोमीटर का उपयोग करते हैं दाब मापने के लिए। तो दाब मापने के लिए मैनोमीटर, ऑप्शन बी।
द्रवों के घनत्व या आपेक्षिक घनत्व को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे द्रवों के घनत्व या आपेक्षिक घनत्व को मापने के लिए, ठीक है, मेजरिंग द डेंसिटी और रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड्स। तो द्रवों के घनत्व या आपेक्षिक घनत्व को मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? तो हाइड्रोमीटर। याद रखेंगे द्रवों के घनत्व या आपेक्षिक घनत्व को मापने के लिए हम लोग हाइड्रोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। और अगर पूछे हाइग्रोमीटर तो आप जानते हैं हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है, हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है, ठीक है। तो हाइग्रोमीटर क्या करता है? हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है, ठीक है। तो हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है और हाइड्रोमीटर द्रवों के घनत्व या आपेक्षिक घनत्व को मापता है, याद रखिएगा। कौन सा उपकरण सर्किट में प्रतिरोध या करंट को नियंत्रित करता है? तो आंसर करेंगे सर्किट में प्रतिरोध या करंट को नियंत्रित करने वाला उपकरण कौन सा है? Option A volta cell, option B sonometer, option C rheostat, option D generator. तो आपको बताना है सर्किट में प्रतिरोध या करंट को नियंत्रित करने वाला उपकरण कौन सा है, ठीक है। सर्किट में प्रतिरोध या करंट को नियंत्रित करने वाला उपकरण कौन सा है? तो याद रखना है रियोस्टेट, ठीक है। सर्किट में प्रतिरोध या करंट को नियंत्रित करने वाला उपकरण है रियोस्टेट, ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे। ऊंचाई मापने के लिए हवाई जहाज में इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण कौन सा है? तो आप जानते हैं कि हवाई जहाज में ऊंचाई मापने के लिए हम लोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने में हम लोग किसका उपयोग करते हैं? तो आपको बताना भाई, option number A barometer, option B altimeter, option C pedometer, option D multimeter या मल्टीमीटर। तो सिंपल सा सवाल है, आप सभी जानते हैं इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी अल्टीमीटर। तो ऊंचाई मापने के लिए हवाई जहाज में इस्तेमाल होने वाला उपकरण कौन सा है? अल्टीमीटर। तो उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने में हम लोग अल्टीमीटर का उपयोग करते हैं, ऑप्शन बी। विद्युत धारा की तीव्रता मापने वाला यंत्र है the instrument use to measure the intensity of electric current. विद्युत धारा की तीव्रता मापने वाला उपकरण है option A sonometer, option B voltmeter, option C galvanometer, option D ammeter. तो विद्युत धारा की तीव्रता मापने वाला यंत्र कौन सा है आपको बताना है। तो आप जानते हैं एमीटर जो होगा विद्युत धारा की तीव्रता मापने वाला उपकरण है एमीटर, ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे, ठीक है। अगला आपसे पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा, नेफोस्कोप, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। नेफोस्कोप का उपयोग कहाँ होता है? नेफोस्कोप आप लोग जानते हैं तो बताएंगे, नेफोस्कोप का उपयोग कहाँ पे किया जाता है, ठीक है। तो बादलों की गति एवं, याद रखना है, बादलों की गति एवं दिशा को मापता है नेफोस्कोप, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, बादलों की गति एवं दिशा को मापता है, बादलों की गति एवं दिशा को मापता है, याद रखेंगे बादलों की गति एवं दिशा को मापता है, बादलों की गति एवं दिशा को मापता है नेफोस्कोप। तो अगर आपसे पूछे नेफोस्कोप किसे मापता है, तो वायुमंडल में उपस्थित बादलों की गति एवं दिशा को मापता है नेफोस्कोप, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है जो इंपॉर्टेंट सवाल है, टैकोमीटर किसे मापता है? टैकोमीटर किसे मापता है? तो टैकोमीटर किसे मापता है? तो याद रखेंगे किसी वस्तु के चक्रण की गति को मापता है, वस्तु के चक्रण की गति, ठीक है, वस्तु के चक्रण की गति को मापता है, वस्तु के चक्रण की गति को मापता है टैकोमीटर, ठीक है। तो वस्तु के चक्रण की गति को मापता है टैकोमीटर, याद रखिएगा, ठीक है। अगर पूछे सैक्रोमीटर किसे मापता है, तो आप लोग जानते हैं कि शकरा की सांद्रता को मापता है सैक्रोमीटर, ठीक है। तो याद रखेंगे चीनी की मात्रा को मापता है, विलयन में चीनी की मात्रा को मापता है सैक्रोमीटर, यानी शकरा की सांद्रता को मापने वाला यंत्र है सैक्रोमीटर, इसको भी आप याद रखिएगा, पूछता है एग्जाम में, ठीक है, समझ में आया। अगला एक पूछ सकता है यूडोमीटर। यूडोमीटर क्या काम करता है? यूडोमीटर, यूडो आपको बताना है यूडोमीटर उपकरण का उपयोग कहाँ होता है, ठीक है। यूडोमीटर का उपयोग कहाँ करते हैं? तो वर्षा की मात्रा ज्ञात करने में, वर्षा की मात्रा ज्ञात करने में, तो वर्षा की मात्रा ज्ञात करने में, याद रखेंगे वर्षा की मात्रा ज्ञात करने में यूडोमीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो वर्षा की मात्रा ज्ञात करने में यूडोमीटर का उपयोग किया जाता है, इसको आप याद रखिएगा, पूछ सकता है, ठीक है। अगर आपसे पूछे स्फेरोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, स्फेरोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, स्फेरोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, स्फेरोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है आपको बताना है। तो याद रखना है किसी सतह की वक्रता मापने का यंत्र है, ठीक है, किसी सतह की वक्रता मापने का यंत्र, ठीक है, किसी सतह की वक्रता मापने का यंत्र, किसी सतह की वक्रता मापने का यंत्र है स्फेरोमीटर। तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, किसी सतह की वक्रता मापने का यंत्र स्फेरोमीटर, इसको आप याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें। गैसों के दबाव को मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? तो आपको बताना है गैसों के दबाव को मापने के लिए हम लोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं। Option A manometer, option B calorimeter, option C perimeter, option D galvanometer. तो आप जानते हैं कि गैसों के दबाव को मापने के लिए हम लोग मैनोमीटर का उपयोग करते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दूध की शुद्धता जांचने का यंत्र है the instrument to test the purity of milk. दूध की शुद्धता मापने में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option A barometer, option B odometer, option C manometer, option D lactometer. तो आप जानते हैं कि दूध की शुद्धता को मापते हैं हम लोग किसमें? लैक्टोमीटर में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दूध की शुद्धता को मापता है लैक्टोमीटर, याद रखिएगा। कुछ और सवाल यहां से हम लोग देख लेते हैं, जैसे आपसे पूछ सकता है थर्मोपाइल किसे मापता है? थर्मोपाइल, थर्मोपाइल का क्या काम है? ठीक है, थर्मोपाइल इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा विकिरण तीव्रता को मापता है, विकिरण तीव्रता को मापता है। ठीक है, विकिरण तीव्रता मापने का यंत्र, विकिरण तीव्रता मापने का यंत्र। तो अगर आपसे पूछे थर्मोपाइल का क्या काम है, तो विकिरण तीव्रता मापने का यंत्र है थर्मोपाइल। समझ में आया? तो विकिरण तीव्रता मापने का यंत्र है थर्मोपाइल, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है वेंचुरी मीटर, तो आपसे पूछेगा वेंचुरी मीटर का क्या काम है, वेंचुरी मीटर का क्या काम है, वेंचुरी मीटर का क्या काम है आपको बताना है, वेंचुरी मीटर का क्या काम है। तो याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, द्रवों के प्रवाह की गति मापने का यंत्र है। ठीक है, वेंचुरी मीटर का क्या काम है? द्रवों के प्रवाह की गति, द्रवों के प्रवाह की गति मापने का यंत्र। ठीक है, द्रवों के प्रवाह की गति मापने का यंत्र है वेंचुरी मीटर। तो याद रखेंगे द्रवों के प्रवाह की गति मापने का यंत्र है वेंचुरी मीटर। समझ में आया? तो द्रवों के प्रवाह की गति मापने का यंत्र है वेंचुरी मीटर, याद रखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल। अगला सवाल आपसे पूछ सकता है मैक मीटर क्या है? मैक मीटर क्या है आपको बताना, मैक मीटर क्या है, मैक मीटर क्या है? तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। मैक संख्या आप लोग सुने होंगे कभी। तो मैक मीटर क्या करता है? तो ध्वनि के वेग, ध्वनि के वेग के अनुपात में, ध्वनि के वेग के अनुपात में, ध्वनि के वेग के अनुपात में वायुयान की गति को मापता है। ठीक है, वायुयान की गति को मापता है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। ठीक है, पूछता है एग्जाम में। तो मैक मीटर किसे मापता है? तो याद रखिएगा मैक मीटर ध्वनि के वेग के अनुपात में वायुयान की गति को मापता है। मैक मीटर ध्वनि के वेग के अनुपात में वायुयान की गति को मापता है, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। हाइग्रोमीटर का प्रयोग किसे मापने में किया जाता है? तो हाइग्रोमीटर बोला, हाइग्रो, हाइग्रोमीटर का उपयोग किसे करते हैं, क्या मापने में करते हैं? ऑप्शन ए तापमान, ऑप्शन बी दबाव, ऑप्शन सी ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता, ऑप्शन डी स्पेसिफिक ग्रेविटी विशिष्ट गुरुत्व। तो आप जानते हैं हाइग्रोमीटर का उपयोग होता है किसे मापने के लिए? तो आर्द्रता, आर्द्रता को मापने के लिए, वायुमंडलीय आर्द्रता को मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? तो हाइग्रोमीटर का उपयोग करते हैं आर्द्रता मापने के लिए, option C. The use of galvanometer, galvanometer का उपयोग कहाँ किया जाता है? गैल्वेनोमीटर का क्या उपयोग है? ऑप्शन ए ध्वनि की गहनता को मापने के लिए, ऑप्शन बी पानी की गहराई मापने के लिए, ऑप्शन सी विद्युत धारा मापने के लिए, ऑप्शन डी वाहन की गति मापने के लिए। तो आपको बताना है गैल्वेनोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, गैल्वेनोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आप जानते हैं इलेक्ट्रिक करंट को मापने के लिए, यानी to measure the electric current, विद्युत धारा को मापने के लिए गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो विद्युत धारा को मापने के लिए हम लोग गैल्वेनोमीटर का उपयोग करते हैं। Answer option number C.
वायुमंडल की आर्द्रता मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो which instrument is use to measure atmospheric humidity, वायुमंडलीय आर्द्रता मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? Option A hygrometer, option B hydrometer, option C lactometer, option D barometer. तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं कि वायुमंडलीय आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। आंसर ऑप्शन नंबर ए, वायुमंडलीय आर्द्रता मापने के लिए हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। पौधों की वृद्धि को मापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला उपकरण है, तो आप जानते हैं, तो आंसर करेंगे option A durometer, option B auxanometer, option C potometer, option D cryometer. तो पौधों की वृद्धि को मापने वाला उपकरण, पौधों की वृद्धि को मापने वाला उपकरण कौन सा है? तो याद रखेंगे ऑक्सीनोमीटर। ठीक है, पौधों की वृद्धि को मापने के लिए उपयोग करते हैं ऑक्सीनोमीटर, ऑप्शन नंबर बी। समुद्रों और महासागरों की गहराई को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो समुद्रों और महासागरों की गहराई को मापने के लिए हम लोग फैदोमीटर का उपयोग करते हैं, है ना। तो याद रखेंगे समुद्रों और महासागरों की गहराई को मापने के लिए फैदोमीटर का उपयोग किया जाता है। Answer option B. विद्युत धारा के तीखेपन को मापने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण का नाम बताएं। तो विद्युत धारा के तीखेपन को मापने के लिए किस उपयोग किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option A gravimeter, option B electrometer, option C galvanometer, option D dynamometer. तो विद्युत धारा के तीखेपन को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है आपको बताना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो विद्युत धारा के तीखेपन को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है आपको बताना है। तो याद रखना है विद्युत धारा के तीखेपन को मापने के लिए, यानी बोल सकते हैं शार्पनेस ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। ठीक है, शार्पनेस ऑफ इलेक्ट्रिक करंट को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो गैल्वेनोमीटर। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गैल्वेनोमीटर। पानी के अंदर ध्वनि तरंगों को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? पानी के अंदर ध्वनि तरंगों को मापने के लिए option A chronograph, option B dictaphone, option C crescograph, option D hydrophone. तो पानी के अंदर पानी पानी के अंदर ध्वनि तरंगों को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो आपका आंसर होगा हाइड्रोफोन। याद रखेंगे पानी के अंदर ध्वनि तरंगों को मापने के लिए हाइड्रोफोन, पानी के अंदर ध्वनि तरंगों को मापने के लिए हाइड्रोफोन का उपयोग किया जाता है। Answer option number D. वायुमंडलीय आर्द्रता को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आप जानते हैं वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है। Answer option number A. अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट सवाल हम लोग देख सकते हैं, जैसे आपसे पूछ सकता है ओंडोमीटर, ओंडोमीटर किसे मापता है? पढ़े होंगे आप लोग तो आप आंसर करेंगे ओंडोमीटर किसे मापता है, ठीक है। तो याद रखना है ओंडोमीटर क्या करता है, विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति को मापता है, ठीक है। ओंडोमीटर विद्युत चुंबकीय तरंगों की विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति को मापता है। तो अगर आपसे पूछे कि ओंडोमीटर किसे मापता है तो याद रखना है कि विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति को मापता है ओंडोमीटर, ठीक है। अगला पूछ सकता है फोनोमीटर किसे मापता है, फोनोमीटर, तो आपको बताना है फोनोमीटर किसे मापता है, फोनोमीटर किसे मापता है, तो ध्वनि की तीव्रता को मापता है, ठीक है। फोनोमीटर किसे मापता है, तो याद रखना है कि ध्वनि की तीव्रता को मापता है, ठीक है। फोनोमीटर किसे मापता है, तो ध्वनि की तीव्रता को मापता है, फोनोमीटर ध्वनि की तीव्रता को मापता है। अगला सवाल पूछता है पॉलीग्राफ का क्या काम है, तो आप जानते हैं कि झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है पॉलीग्राफ, ठीक है। पॉलीग्राफ क्या है, झूठ का पता लगाने के लिए पॉलीग्राफ का उपयोग किया जाता है। अगला पूछ सकता है रडार, तो आप जानते हैं दूर स्थित वस्तुओं की अवस्थिति ज्ञात करने के लिए रडार का उपयोग हम लोग कर सकते हैं। तो दूर स्थित, ठीक है, दूर स्थित वस्तुओं की अवस्थिति जानने के लिए, दूर स्थित वस्तुओं की अवस्थिति जानने के लिए रडार का उपयोग किया जा सकता है या किया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला पूछेगा सिस्मोग्राफ, तो आप जानते हैं भूकंपीय तरंगों की तीव्रता मापने के लिए सिस्मोग्राफ का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगर पूछेगा पायरी हीलियोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, पायरी हीलियोमीटर, पायरी हीलियोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप आंसर करेंगे पायरी हीलियोमीटर। वैसे आसान ही है, तो पायरी हीलियोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो आप जानते हैं सौर विकिरण मापने के लिए, है ना। सौर विकिरण को मापने के लिए, सौर विकिरण, सौर विकिरण के मापन के लिए, सौर विकिरण को, ठीक है, सौर विकिरण को मापने हेतु याद रखना है, मापने हेतु, सौर विकिरण को मापने हेतु पायरी हीलियोमीटर का उपयोग किया जाता है। अगला पूछ सकता है विस्कोमीटर। विस्कोमीटर इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपको पता होगा विस्कोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो श्यानता मापने में, है ना। द्रव में होता है श्यानता, तो द्रवों की श्यानता को मापने के लिए याद रखना है कि द्रवों की श्यानता, द्रवों की श्यानता को मापने के लिए, द्रवों की श्यानता को मापने हेतु, ठीक है, तो द्रवों की श्यानता को मापने हेतु विस्कोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो इस सवाल को भी आप याद रखिएगा कि द्रवों की श्यानता को मापने हेतु विस्कोमीटर का उपयोग किया जाता है। अगला जो इंपॉर्टेंट है वेव मीटर, ये भी बहुत पूछा जाता है कि वेव मीटर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, वेव मीटर का उपयोग क्यों किया जाता है या कहाँ किया जाता है, तो विद्युत चुंबकीय तरंगों का तरंगदैर्ध्य मापने के लिए। याद रखेंगे विद्युत चुंबकीय, विद्युत चुंबकीय ठीक है, विद्युत चुंबकीय तरंगों की, विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंगदैर्ध्य मापने के लिए, विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंगदैर्ध्य मापने के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंगदैर्ध्य मापने के लिए वेव मीटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस सवाल को भी याद रखेंगे, विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंगदैर्ध्य मापने के लिए वेव मीटर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला पूछ सकता है इलेक्ट्रोमीटर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? इलेक्ट्रोमीटर, इलेक्ट्रोमीटर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो विभवांतर मापने के लिए हम लोग इलेक्ट्रोमीटर का उपयोग कर सकते हैं। तो इसको भी आप याद रखिएगा, विभवांतर, विभवांतर, ठीक है, विभवांतर मापने के लिए हम लोग, विभवांतर मापने के लिए हम लोग इलेक्ट्रोमीटर का उपयोग कर सकते हैं, याद रखेंगे। ठीक है, तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए और जो बच्चे क्लास को लाइक नहीं किए हैं आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करें। दूध के शुद्धिकरण का पता लगाने और मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो सिंपल सा सवाल है, ठीक है, दूध के शुद्धिकरण का पता लगाने और मापने के लिए हम लोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो आप जानते हैं कि लैक्टोमीटर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लैक्टोमीटर। ठीक है, वह उपकरण जिसके द्वारा किसी पदार्थ को बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में काटा जाता है उसे क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट सवाल है। वह उपकरण जिसके द्वारा किसी पदार्थ को बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में काटा जाता है। Option A manometer, option B microtome, option C micrometer, option D manometer. तो सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो आंसर करें, वह उपकरण जिसके द्वारा किसी पदार्थ को बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में काटा जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option B microtome. तो याद रखेंगे माइक्रोटोम वह उपकरण है जिसके द्वारा किसी पदार्थ को बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में काटा जाता है। किस उपकरण के द्वारा दो प्रकाश स्रोतों की रोशनी और तीव्रता की तुलना की जाती है? तो आप आंसर करेंगे किस उपकरण के द्वारा दो प्रकाश स्रोतों की रोशनी और तीव्रता की तुलना की जाती है। Option A pyrometer, option B phototelegraphic, option C photometer, option D periscope. तो आंसर करें, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो आपका आंसर होगा फोटोमीटर। तो याद रखिएगा दो प्रकाश स्रोतों की रोशनी, दो प्रकाश स्रोतों की रोशनी और तीव्रता की तुलना करने के लिए हम लोग फोटोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखिएगा कि दो प्रकाश स्रोतों की रोशनी और तीव्रता की तुलना करने के लिए हम लोग फोटोमीटर का उपयोग करते हैं। उस उपकरण का नाम बताइए जिसके द्वारा मनुष्य की सत्यता की जांच की जाती है। सिंपल सा सवाल है, मनुष्य की सत्यता की जांच की जाती है किस उपकरण द्वारा, आपको बताना है। Option A Pycnometer, option B quadrant, option C polygraph, option D radiometer. तो आप जानते हैं कि झूठ का पता लगाने के लिए हम लोग पॉलीग्राफ का इस्तेमाल करते हैं। तो मनुष्य की सत्यता की जांच के लिए हम लोग पॉलीग्राफ का इस्तेमाल करते हैं। तो याद रखना है मनुष्य की सत्यता की जांच के लिए पॉलीग्राफ का उपयोग किया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? Option A seismograph, option B oscillograph, option C kymograph, option D cardiograph. तो भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो भूकंप की तीव्रता मापने के लिए हम लोग सिस्मोग्राफ का उपयोग करते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? सिस्मोग्राफ, ऑप्शन नंबर ए याद रखेंगे। हृदय और फेफड़ों के कंपन को सुनने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? हृदय और फेफड़ों के कंपन को सुनने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? Option A spectroscope, option B stethoscope, option C stereoscope. तो हृदय और फेफड़ों के कंपन को सुनने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आप सभी को पता होगा स्टेथोस्कोप। हृदय और फेफड़ों के कंपन को सुनने के लिए हम लोग स्टेथोस्कोप का उपयोग करते हैं। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट सवाल आपको ऊर्जा रूपांतरण से भी एग्जाम में पूछता है, जैसे विद्युत हीटर जो है किस प्रकार ऊर्जा रूपांतरण करता है, तो इस तरह के सवाल थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। आपसे पूछेगा विद्युत हीटर, ठीक है, विद्युत हीटर, विद्युत हीटर, तो आप जानते हैं विद्युत हीटर जो है विद्युत ऊर्जा को उसमें ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। विद्युत हीटर विद्युत ऊर्जा को उष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। याद रखेंगे विद्युत हीटर विद्युत ऊर्जा को उष्मीय ऊर्जा में, ठीक है, बदलता है। विद्युत हीटर क्या करता है? तो विद्युत हीटर विद्युत ऊर्जा को उसमें ऊर्जा में बदलता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। अगला पूछता है लाउड स्पीकर, तो आपको पता होगा लाउड स्पीकर जो है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है लाउड स्पीकर। याद रखेंगे लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। डायनेमो अगर पूछेगा तो डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, तो याद रखिएगा। विद्युत हीटर पूछेगा तो विद्युत हीटर विद्युत ऊर्जा को उसमें ऊर्जा में बदलता है। लाउड स्पीकर पूछेगा तो लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। डायनेमो पूछेगा तो डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, याद रखिएगा। अगला पूछ सकता है वाष्प इंजन, वाष्प इंजन, ठीक है, वाष्प इंजन, तो वाष्प इंजन के बारे में याद रखना है कि उष्मीय ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ठीक है, उष्मीय ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, उष्मीय ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, उष्मीय ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो वाष्प इंजन क्या करता है? तो वाष्प इंजन उष्मीय ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में बदलता है, याद रखिएगा। अगला सवाल पूछ सकता है कि विद्युत सेल, विद्युत सेल यानी बैटरी किस सिद्धांत पे काम करता है? विद्युत सेल, तो विद्युत सेल याद रखना रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ठीक है, विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ठीक है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, याद रखेंगे। और भी बहुत सारा सवाल यहाँ से पूछता है, जैसे कि परमाणु बम किस सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है, तो परमाणु बम याद रखना है रासायनिक ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा में बदलता है। परमाणु बम रासायनिक ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा में बदलता है। अगला पूछ सकता है सितार, तो सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है। मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है, याद रखेंगे। विद्युत जनित्र पूछेगा तो सभी को पता होगा कि विद्युत जनित्र यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है, विद्युत जनित्र यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। और डायनेमो पूछेगा तो डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, याद रखिएगा। पवन चक्की पूछेगा तो पवन चक्की यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। टरबाइन पूछेगा तो टरबाइन याद रखना यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। तो इस यहां से भी सवाल आपका एग्जाम में बनता है। उष्मा विकिरण को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आपको बताना हीट रेडिएशन को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। Option A altimeter, option B audiometer, option C bolometer, option D chronometer. तो उष्मीय विकिरण को मापने के लिए हम लोग बोलोमीटर का उपयोग करते हैं। आंसर ऑप्शन नंबर सी, उष्मीय विकिरण को मापने के लिए बोलोमीटर का उपयोग किया जाता है। वायुमंडलीय दाब मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? Option A cryometer, option B manometer, option C dilatometer, option D barometer. तो आप जानते हैं वायुमंडलीय दाब मापने के लिए हम लोग बैरोमीटर का उपयोग करते हैं और बैरोमीटर का आविष्कार ई टोरेसेली के द्वारा किया गया था। तो वायुमंडलीय दाब मापने के लिए बैरोमीटर का उपयोग किया जाता है। निकायों के आंतरिक और बाहरी व्यास को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे निकायों के आंतरिक और बाहरी व्यास को मापने के लिए which is use to measure inner and outer diameter of bodies, ठीक है, तो किसी वस्तु के आंतरिक और बाहरी व्यास को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? Option A calipers, option B millipers, option C calipers, option D polipers. तो इंपॉर्टेंट सवाल है और आप लोग जानते भी होंगे, आंसर होगा कैलिपर्स। तो याद रखेंगे कैलिपर्स क्या करता है, तो किसी वस्तु के आंतरिक और बाहरी व्यास को मापने के लिए हम लोग कैलिपर्स का उपयोग करते हैं, ठीक है, किसी वस्तु के आंतरिक और बाहरी व्यास को मापने के लिए कैलिपर्स का उपयोग करते हैं। Answer option number C. चुंबकीय प्रवाह को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो which is use to measure magnetic flux. चुंबकीय प्रवाह को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option A hydrometer, option B flux meter, option C hygrometer, option D fathometer fathometer. तो आपको बताना है मैग्नेटिक फ्लक्स चुंबकीय प्रवाह को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। चुंबकीय प्रवाह को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आप जानते हैं चुंबकीय प्रवाह या मैग्नेटिक फ्लक्स को मापने के लिए हम लोग फ्लक्स मीटर का इस्तेमाल करते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चुंबकीय प्रवाह को मापने के लिए मैग्नेटिक फ्लक्स को मापने के लिए फ्लक्स मीटर का उपयोग किया जाता है।
रंगों की तीव्रता की तुलना करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो which is use to compare intensity of colours, ठीक है। तो आपको बताना रंगों की तीव्रता की तुलना करने के लिए ऑप्शन ए वर्णमापी यानी जिसको हम लोग बोलते हैं कोलेरीमीटर, ऑप्शन बी हो जाएगा कैलोरीमीटर, ऑप्शन सी हो जाएगा क्रायोमीटर, ऑप्शन डी है कैथोटीमीटर। तो यहाँ आपको देखना है, यहाँ पे लिखा है देखिए यह है कोलोरीमीटर और यह है कैलोरीमीटर, दोनों में अंतर है, ठीक है। तो आप बताएंगे रंगों की तीव्रता मापने के लिए, रंगों की तीव्रता की तुलना करने के लिए, वैसे तो हिंदी में पढ़ेंगे तो आंसर तुरंत आ जाएगा। तो रंग को हम लोग हिंदी में वर्ण बोलते हैं ना, तो रंगों की तीव्रता की तुलना करने के लिए हम लोग वर्ण वर्णमापी का उपयोग करते हैं या कोल या बोल सकते हैं कोलोरीमीटर का उपयोग करते हैं। तो रंगों की तीव्रता मापने के लिए वर्णमापी या कोलोरीमीटर का उपयोग करते हैं। और कैलोरीमीटर बोलेगा तो आप जानते हैं कैलोरीमीटर का उपयोग कहाँ करते हैं, कमेंट कर देंगे, ठीक है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। पानी के नीचे ध्वनि मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो पानी के नीचे ध्वनि मापने के लिए, ठीक है, which is use to measure sound under water, पानी के नीचे ध्वनि मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? Option A telephone, option B gramophone, option C hydrophone, option D aerophone. तो ये भी सिंपल सा सवाल है, फटाफट इसका आंसर करेंगे, क्या होगा इसका आंसर, ठीक है। कैलोरीमीटर आप जानते हो उष्मा की मात्रा को मापता है कैलोरीमीटर, ठीक है। कैलोरीमीटर क्या करता है? उष्मा की मात्रा को मापता है। और पानी के नीचे ध्वनि मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करेंगे? तो सिंपल सा सवाल है, आंसर होगा हाइड्रोफोन। पानी के नीचे ध्वनि मापने के लिए हम लोग हाइड्रोफोन का उपयोग करेंगे, पानी के अंदर ध्वनि मापने के लिए हाइड्रोफोन। द्रवों की श्यानता मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो आपको बताना है which is use to measure the viscosity of liquid, ठीक है। द्रवों की श्यानता मापने के लिए हम लोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं? Option A voltmeter, option B viscometer, option C udometer, option D bolometer. तो सिंपल सा सवाल है, आप जानते हैं कि द्रवों की श्यानता मापने के लिए विस्कोमीटर का उपयोग किया जाता है। द्रवों की श्यानता मापने के लिए विस्कोमीटर का उपयोग किया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर यूडोमीटर पूछेगा तो वर्षा की मात्रा को मापता है, आप जानते ही होंगे, वर्षा की मात्रा ज्ञात करने वाला उपकरण, ठीक है, वर्षा की मात्रा ज्ञात करने वाला उपकरण है, ठीक है, वर्षा की मात्रा ज्ञात करने वाला उपकरण है यूडोमीटर, वर्षा की मात्रा ज्ञात करने वाला उपकरण है यूडोमीटर, याद रखेंगे। अगला है बोलोमीटर। बोलोमीटर भी इंपॉर्टेंट ये पूछता है एग्जाम में, तो उष्मीय विकिरण को मापता है बोलोमीटर। क्या मापता है? उष्मीय विकिरण, उष्मीय विकिरण को मापता है बोलोमीटर। तो इसको भी आप याद रखिएगा कि उष्मीय विकिरण को मापता है बोलोमीटर, ठीक है। तो द्रवों की श्यानता मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? तो द्रवों की श्यानता मापने के लिए विस्कोमीटर का उपयोग किया जाता है। Answer option number B.
द्रवों के प्रवाह की दर को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे द्रवों के प्रवाह की दर को मापने के लिए option A tachometer, option D option A tachometer, option B venturimeter, option C venturimeter, option D hygrometer. तो द्रवों के प्रवाह की दर को मापने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो याद रखेंगे द्रवों के प्रवाह की दर को मापने के लिए वेंचुरीमीटर का उपयोग किया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, द्रवों के प्रवाह की दर को मापने के लिए वेंचुरीमीटर। द्रवों के प्रवाह के द्रवों के प्रवाह की दर को मापने के लिए वेंचुरीमीटर का उपयोग किया जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो द्रवों के प्रवाह की दर को मापने के लिए वेंचुरीमीटर। ठीक है, द्रवों का क्वथनांक ज्ञात करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आंसर करेंगे determine boiling point of liquid, यानी which is use to determine boiling point of liquid, यानी द्रवों के क्वथनांक ज्ञात करने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? तो आप जानते होंगे, तो आंसर करेंगे तो सही आंसर होगा हाइपोमीटर। द्रवों का क्वथनांक ज्ञात करने के लिए हम लोग हाइपोमीटर का, का उपयोग करते हैं। द्रवों का क्वथनांक मापने के लिए हाइपोमीटर का इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शन ए। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को लाइक नहीं किए होंगे तो प्लीज़ क्लास को लाइक अवश्य कीजिएगा। विद्युत परिपथ की शक्ति मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो बताएंगे which is use to measure the power of an electric circuit. तो विद्युत परिपथ की शक्ति मापने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? Option A odometer, option B voltmeter, option C wave meter, option D watt meter. तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको बताना है। वेव मीटर का अगर हम लोग बात करेंगे तो आप जानते हैं विद्युत चुंबकीय तरंगों का तरंगदैर्ध्य को मापता है। इसको जरूर याद रखिएगा। वेव मीटर क्या करता है? विद्युत चुंबकीय विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंगदैर्ध्य को मापता है। ठीक है, विद्युत चुंबकीय तरंगों के तरंगदैर्ध्य को मापता है वेव मीटर। याद रखेंगे वेव मीटर क्या करता है? विद्युत चुंबकीय तरंगों के तरंगदैर्ध्य को मापता है वेव मीटर। अगला पूछेगा अगर यूडोमीटर, तो आप जानते हैं यूडोमीटर वर्षा की मात्रा ज्ञात करने वाला उपकरण है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा विद्युत परिपथ की शक्ति को मापता है वाट मीटर, और शक्ति का ऐसा मात्रक वाट होता है, तो यहाँ से भी आप आंसर कर ही सकते थे, सिंपल सा सवाल था। तो विद्युत परिपथ की शक्ति मापने वाला उपकरण है वाट मीटर। लेकिन यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल बनता है एग्जाम के लिए वेव मीटर। ठीक है, तो वेव मीटर जरूर याद रखिएगा, विद्युत चुंबकीय तरंगों के तरंगदैर्ध्य को मापता है वेव मीटर। यूडोमीटर भी इंपॉर्टेंट है, यूडोमीटर याद रखना है, वर्षा की मात्रा ज्ञात करने वाला उपकरण है यूडोमीटर, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इतना ही सवाल था। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे क्लास को आप लोग सपोर्ट कर दीजिएगा, साथ ही साथ किसी भी टॉपिक में आपको डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट करेंगे। और ये जो टॉपिक था काफ़ी इंपॉर्टेंट, आज हम लोग क्वेश्चन देखें जो एग्जाम में बार बार आपका पूछा जाता है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज़ क्लास को सपोर्ट कीजिएगा। साथ ही साथ किसी भी टॉपिक में या किसी भी तरह का आपको दिक्कत होगा पढ़ाई से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट अवश्य कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय BSA, धन्यवाद।